नमस्कार निक्स नाइन लाइफ लेख रही है आप और मैं हूँ आपके साथ प्रग्या सेंग राजुष रवास्तव का जिस तरह से बीटे यहाँ पर जिस तरह से बीटे वुद्वार को उनका निधन हो गया उनके निधन की खबर जब से आई है बॉलिवू जगत ही नहीं बलकि राजुनेटी के जल्यारों में भी शोक की लहर है राजुष रवास्तव बीटे 42 दिनों तक दिल्ली एम्स के हॉस्पिटल में जिन्दगी की जंग लड़ते रहे और आखिरकार 42 वे दिन इस जंग को हाल ले अंतिम सास उन्होंने बीते मुधवार को सुभा करीब दस बजे ली और फिर इस दुनिया को अलविदा कहकर अपने पीछे चोड़ गए अपने परिवार को फांस को करीब योगों हर कोई उन्हें जिस तरह से शुर्दांजली दे रहा था उसे एक बात तो यही साफ हो रही है कि राज़ श्रवास्तव ने अपने तीस साल के करियर में ऐसा नाम बनाया है कि भले ही आज वो हमारे बीच नहीं है लेकिन उन्हीं कोई भुला नहीं पाएगा इसके साथ बता दे कि राज़ श्रवास्तव का पातिव शरीर आज उनके घर लाया जाएगा और आज उन्हीं अंतिम विदाई भी दी जाएगी विदाई के लिए तमाम बॉयूट सेर्विडीज और साथ ही राज़मीदी से जुड़े कई दिगज लोग शामिल होने के लि गी राज़ श्रवास्तव के परिवार की उन सभी लोगों की जो बीते 42 दिनू से राज़ श्रवास्तव किये हालत में सुधार होने की दुगा कर रही थे राजु श्रवास्तव के फांस की अगर बात करें तो लगातार राजु श्रवास्तव के पूजा पाठ हो रहा था, हर जगा महम रत्यूंजे का जाब चल रहा था तमाम दुआएं फीकी पढ़ती हुई दिखाई दी और जिस तरह से राजु श्रवास्तव इस दुनिया को अलविदा कहे गए बहुत दुखदाई है बतादे जब राजु श्रवास्तव के निधन की खबर आई तो उसके बाद दिल्ली एम्स के बाहर ऐसा माहौल हो गया कि वहाँ पर सेक्यॉरिटी को बढ़ाना बढ़ा ऐसे में प्यार जहां एक ओर दिख रहा है तो कहीं न कहीं मुश्किडे भी बढ़ती हुई दिखाई दे रहे हैं जो से लेकर बीजेपी ने यहाँ पर सेक्यॉरिटी बढ़ाने का बड़ा फैसला भी दिया है इंतजार है कि कब राजु श्रवास्तव को उनके खर लाया जाएगा अंतिम विदाई उनकी जब होगी बहुत ज़्यादा यहाँ पर दुख हर किसे को है और हर कोई अब यही कामना कर रहा है कि स्वाक्त देश के बहतर कॉमीडियन राजु श्रवास्तव जहां भी हो उन् कि शांती के लिए कामना दरता है आज के लिए सब खास वीडियो में इतना ही मुझे दीजे जास अफ नमस्कार